Once again welcome to another video. मैं हूं Doctor Pk Vaidya. आज जानेंगे कुटज वटी के फ़ायदे और नुकसान के बारे में। कुटज वटी क्या है? क्या आपको पता है कि KutajGhan Vati क्या है और KutajGhan Vati का उपयोग किस बीमारी में किस समय प्रयोग किया जाता है? कुटज वटी पेट से संबंधित जो रोग होते हैं उसमें इसका जो है प्रयोग किया जाता है। कोलाइटिस, पतले दस्त, आंव आना, आंतों में सभी प्रकार के रोगों में ठीक करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा आप कुटज वटी का उपयोग अन्य बीमारियों में कर सकते हैं। आइए कुटज वटी के फ़ायदे के बारे में जान लेते हैं। कुटज वटी कोलाइटिस, पतले दस्त आना, आंव आना, आंतों के सभी प्रकार के दोष, बवासीर, गैस्ट्रिक अल्सर इत्यादि पेट के रोगों में काम करती है। पतंजलि कंपनी के द्वारा यह बनाई जाने वाली प्रमुख औषधि है। KutajGhan Vati के फ़ायदे क्या हैं? तो KutajGhan Vati जो है के फ़ायदे हैं पेचिश को ठीक करने के लिए KutajGhan Vati बहुत फ़ायदेमंद है। जिन लोगों को दस्त के साथ खून आने की समस्या है उन्हें कुटज वटी से जो है प्रयोग करने से बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। कब्ज की समस्या में प्रयोग कैसे प्रयोग करेंगे? खान पान में असंतुलन और अनियमित दिनचर्या के कारण कब्ज की समस्या से ग्रस्त लोग बहुत समस्या से ग्रसित हो जाते हैं और इसके कारण जो है उनको कब्ज बनने लगता है और कब्ज के कारण जो है पेट खराब रहता है। तो इसमें आप KutajGhan Vati प्रयोग करेंगे तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। KutajGhan Vati का जो दूसरा इसके अलावा फ़ायदा है दस्त को रोकने में। अगर आप दस्त की समस्या से परेशान हैं तो KutajGhan Vati का प्रयोग करके आपको दस्त यानी पेचिश में जो है फ़ायदा मिलता है। अपच की समस्या में जो है अगर आप प्रयोग करते हैं, अनेक लोग जो है पाचन तंत्र विकार से ग्रस्त होते हैं। कुटज घनवटी के सेवन से अपच की बीमारी ठीक होती है और पाचन तंत्र से परेशान लोग जो कुटज वटी का प्रयोग करते हैं तो उन्हें बेहतरीन लाभ मिलता है। कुटज घनवटी की जो अन्य समस्याओं में फ़ायदे हैं वो भी जान लीजिए। सूजन की समस्या अगर शरीर के किसी अंग में हो सकती है तो कुटज वटी के सेवन से आपके सूजन कम हो जाती है। आपके त्वचा में होने वाली सूजन कुटज घनवटी के प्रयोग में बेहतरीन लाभ आता है। बहुत पसीना आने पर आप प्रयोग कर सकते हैं कुटज घनवटी। कई लोगों को शरीर से बहुत पसीना निकलता है, ऐसी परेशानी में कुटज घनवटी का इस्तेमाल करना चाहिए। इसके अलावा कुटज घनवटी का प्रयोग जो है जीवाणु संक्रमण, डिहाइड्रेशन सहित अन्य रोगों में भी प्रयोग किया जाता है। इसे आप आयुर्वेदिक चिकित्सक के देखरेख में ही प्रयोग करें तो बेहतरीन होगा। किन लोगों को नहीं प्रयोग करना है कुटज घनवटी, इसके क्या हैं?
साइड इफ़ेक्ट तो सिर की गंभीर चोट लगने वाले में लोग जो हैं उनको नहीं प्रयोग करना है, फेफड़ों के ट्यूमर वाले रोगी में, मानसिक विकार से ग्रस्त बीमारी में और एलर्जी से पीड़ित, इन समस्याओं से पीड़ित लोगों को जो है KutajGhan Vati का सेवन नहीं करना चाहिए। आइए इसकी खुराक जान लेते हैं। कुटज वटी का जो है सेवन 2500 से 500 मिलीग्राम की मात्रा में, अनुपान जो है नींबू पानी और ठंडा पानी है। KutajGhan Vati के बारे में जो है आयुर्वेद में जो लिखा है, KutajGhan Vati जो के प्रयोग सिद्ध योग संग्रह नामक आयुर्वेद ग्रंथ में अतिसार प्रवाहिका ग्रहणी रोग संबंधी अध्याय में इसका जो है उल्लेख मिलता है। अब इसमें जो है ये कैसे तैयार की गई है, तो इसमें कुटज है, कुटज की छाल है, जल है, अतिसार चूर्ण है, तीन प्रकार के जो है द्रव्यों को मिला के ये दवा तैयार की जाती है। बहुत ही बेहतरीन है। तो आप प्रयोग करके जो है KutajGhan Vati से अपनी बीमारियों को ठीक कर सकते हैं। धन्यवाद।